रमजान इस साल दो अप्रेल यानि आजल से शुरू हो रहा है मैने भर के अवधी के द्वारान जो रोजा या उपवास रखते हैं उनके लिए रमजान का महिना दो मई को समात होगा लोग अपना पहला भुजन या सहरी कने के लिए सुबह जल्दी उड़ते हैं और शाम को वापना एफ़तार के साथ उपवास तोड़ते हैं ये महिना सभी मुसल्मानों के लिए बेहद शुब और फवित्र माना जाता है रम रमजान इसलामी कलेंडर का नवा महिना है सिमा है रमजान कहा जाता है रमजान के महिने में रोजे रखने रात में तरावी की नमास पढ़ना और करान तलावत करना शामल है मुसल्म समधाय के लोग पूरे महिने रोजा रखते हैं सूरज निकलने से लेकर डुगने तक कु بسم اللہ الرحمن الرحیم رمضان المبارک کا مبارک ماہ आज अगर 29 का चांद हुआ तो आज से शुरू हो जाएगा इंशालला पहली तरावी होगी नहीं तो कल इंशालला पहली तरावी और परसों पहला रोजा होगा और ये माह बहुत ही मुबारक माह है आमाल की कसरत इस माह में बढ़ा देना चाहिए हम लोगों को और रमजान المبارک का पूरा महीना अपने कामों से फारिख कर लें कोशिस ये करें कि कम से कम वक्त कामों में लगे और जादा से जादा वक्त अबादात के अंदर लगे और इस माह के अंदर अल्ला ने रोजा रोजे को फर्ज किया है और रोजे का बदला अल्ला ताला देगा और आने वाले रमजान के बाद एक ईद का दिन आता है और ईद का दिन उन लोगों के लिए है जिन लोगों ने रमजान المبारक में पूरे माह रोजे रखे हों और इल्ला ये किसी उजर की वज़े से कभी कोई रोजा छूड़ गया उसका वो बाद में हम गज़ा कर लेंगे उसका कफारा जो भी मसायल होंगे उसके इतिबार से लेकिन पूरे रमजान अलमबारक के रोजे रखें और अबादात की कसरत बढ़ा दें तिलावत कुरान की तिल जावत जिक्र असकार और नवाफिल की कसरत तहज्जद की कसरत इन सब चीज़ों को बढ़ा दें और कोशिस ये करें कि रमजान अलमबारक का जो महीना है वो हम चूंके रोजा रखतें ल्ला की अबादात अबादत करतें और दिन बर भूके रहकर करतें तो अल्ला ताला है इस महीने की वज़े से दुनिया को लोगों को ये नसीयत दी है कि भाई अपने जो परोसियों के हुकुक हैं चाहे वो किसी भी वर्ग से तालुक रखने वाला हो सभी परोसियों के अपने हुकुक हैं उनका धिहान रखें खाने का पीने का फूट का और पूरे महीने लो और लोगों के साथ गम्खारी को बढ़ा दें। अम सब को अमल की तुफिक मरमत फरमाएं।